नमश्कार कैसे हैं आप सब फिजिक्स की बात में आप सब भी का हार्दिक सागत मैं हूँ दिनेश शर्मा और आज हम बात करने वाले हैं प्रेक्टरिस प्रॉब्लम्स बेस्ट ऑन बायट सेवट लॉग पिछले तीन लेक्चिर्स में हमने और हमने फिर बायट सेवट लॉग की बात की कि छोटे से करन्ट एलिमेंट के कारण किसी पॉइंट पर मैगनेटिक फिल्ड कितना होता है और हमने फिर बायट सेवट लॉग के अप्लिकेशन किये में ली तीन अप्लिकेशन किये एक करन्ट केरिंग लॉग स्टेट कंड़क् थी तो ये सारी बाते हम अभी तक कर चुक्ए हम ने बात शुलो की और इस पॉइंट पे यह फिल्ड था फिर हम्ने बात की लूप की यह लूप है तो उसके सेंटर के अपर यह फील्ड था अब depend करता है current का direction क्या है उसके हिसाब से magnetic field का direction यह भी करेगा और फिर हमने बात की किसी loop के axis पे किसी point पे field कितना होगा current की किस direction के लिए magnetic field इधर को है and if we reverse the direction of current तो field उधर को होगा जैसे हमने कल article में किया था और हमने magnetic field को derive भी किया था और इस loop में current का direction जो मरची हो magnitude of the magnetic field will remain same only direction will differ if the current is reversed और फिर हमने बात की थी कि किसी loop के center पे यह field है तो इस loop की जगा कॉयल होगी तो कॉयल के center पे कितना field होगा और किसी कॉयल के axis पे कोई पाइट हो वहां पर magnetic field निकाल दी हो तो loop के formula को ही N से मलपाई कर देते हैं and we get the formula for the magnetic field here आज हम इनी formula के ओपर based कुछ applications कुछ practice problems करेंगे आई यह शुरू करते हैं तो पहले question में हमारे पास एक आर्क है और उस आर्क में से current जा रहा है मान लीजे आई और इस आर्क के कारण यहां इस center के पर कितना field होगा अब यह आर्क भी इसी circle का part है मान लो यह लूप पूरा होता जिसका radius पता होता हमें आर और current आई बता है और मान लीजे कि लूप का radius आर है तो ए ओ या फिर बी ओ कुछ भी कह लीजिए यह हो गया आर तो अब इस point ओपर पूरे लूप के कारण कितना field होता है बी नॉट वाज इकल टू नू नॉट आई ड़ाइड बाए टू आर सही बात और यदि पूरा लूप नहीं है यह थोड़ा सा है partial है तो क्या होगा तो जितना एंगल है हमें उसका पता करना पड़ेगा circle में पूरा एंगल होता है 360 का और यह थीटा है तो यह हो गया magnetic field at the center due to this arc मान लीजिए यह आख होती semicircle to semicircle के लिए what is angle this is 180 degree in that case 180 by 360 तो 1 by 2 यह पूरे circle का यह थी magnetic field मान लीजिए 4 tesla है मान लीजिए तो आधे लूप का जो field होगा वो two tesla रहे जाएगा तो उसी pattern पर एक और question है कि हमें यहां पर point P के अपर magnetic field निकालना है और यह है cause of the magnetic field यानि current जा रहा है इस wire में से और इसके current point P पर कितना field होगा वो हमें निकालना है देखें यहां पर जो wire है मानो यह a b कहता हूं इसको मैं इस section को इसको BC कहें तो इसको CD कह दूँ तो AB wire की बात करता हूं तो मैं इसको redraw करूँ यह हमारी AB wire है इसमें जो direction DL vector का है वही direction R का है can you agree R is the displacement vector which joins DL with the point or point कहां पर है उसी line के उपर on the axial line of this wire that mean यह है vector R और यह है DL angle zero degree होगे और के बीच में that mean DL vector cross R vector zero हो जाएगा सीद्धी से बात के current carrying conductor के same line में हर एक point पे magnetic field zero होता है so let us write magnetic field due to AB is equal to zero और इसी तरह से CD के कारण भी इस line के उपर field zero होगा so magnetic field due to CD is also zero अब बात रहेगी magnetic field due to BC part जो आर्क है इस आर्क के कारण कितना field होगा क्या कहें अभी formula this is mu not I divided by two R this is the formula यहां पर पूरे का पूरा circle होता पूरा लूप होता तो लेकिन यहां पर एक सेक्टर है सिरफ और उसका इंगल कितना है 30 degree so what is B this is 30 degree divided by 360 degree right यह हो गया 1 by 12 of you not I divided by 2 R value put करिये असर निकल जाएगा so B comes out to be 1 by 12 what is mu not this is 4 pi into 10 raise power minus 7 units what is current it is given 3 ampere divided by 2 times radius and what is radius 0.6 meter equation को solve करेंगे और हम स्पाइन की ओपर magnetic field निकाल सकते हैं is it clear अब इस question में लूप a e d c a के कारण point P पे कितनी magnetic field है हमने उसकी बात करनी है यहां इडी एक आर्क है जिसका एंगल थीटा सी अभी एक आर्क है एंगल थीटा और यह dc और ea दीजा state conductors तो यहां इजी ए से d current आ रहा है तो फिर डी से सी जाएगा और सी से ए और यह से सी जाए इसी बात है यहां लूप में कहीने बैटरी भी होगी तब सबसे पहले बात करते हैं कि what is the magnetic field due to dc कितना field होगा जीरो क्यों पॉइंट पी यह है और यह से में लाइन की ओपर है इसी पैटरन पे magnetic field due to this ae यह भी कितना हो गया जीरो अब बात रहेंगे दो आक्स की एक है आरक e d और एक है आरक c a आरक e d के अलाउंग यह थि हम राइट थम रूल की बात करें तो this is a direction of current that magnetic field that will point inward राइट यहांई एडी के कारण magnetic field का direction अंदर को है और c a के कारण और c a यह हुआ इसके कारण field का direction बाहर को है यहां पर दो magnetic field हैं एक e d के कारण और c a के कारण और दोनों एक दूसरी को oppose कर रही है अच्छा who will dominate जो बड़ी होगी बड़ी कौन है तो हमने क्या कहा था कि center के उपर यह point इस आरक के और इस आरक दोनों के center पे है ना तो b not होता है mu not i divided by 2 r यानि जिसका radius कम होगा वो magnetic field ज्यादा होगी तो क्योंकि यहां पर pa radius कम है तो आरक c a के कारण यहां magnetic field ज्यादा होगी हम देख रहे हैं और जहां radius ज्यादा है वो field कम हो जाएगी इसके कारण जो field है उसको b1 कहा जाए तो what is the magnetic field due to this arc c a that will be equal to theta divided by 2 pi क्यों थीटा इसका एंगल है और 2 pi होता है पूरे circle का एंगल into mu naught into i जो i यहां पर है वही यहां वही है everywhere it is i i divided by 2 r two times radius यानि जिस circle का यह arc part है उस circle का radius कितना होगा तो यह हुआ PA that mean वो a है this is two times a और इसका direction कहा को हुआ so this magnetic field b1 is directed outward you can write here that this field is directed outward इसी pattern पे बात करेंगे दूसरी magnetic field की इसकी ed के करण जो field होगा उसको b2 लिखते हैं वो कितना हुआ एंगल यहां भी theta है theta by 2 pi this is mu naught i और फरक क्या आया सिर्फ यहां पर b हुआ radius in that case is b और यहां यहां यह genes the field here, this is directed inward you can see immer this generation current So गल finger along current or थम गया inward so this is directed inwards and now we should write as v1 is more than b2 so what is net field therefore net field due to this loop is equal to b1 minus b2 and that becomes theta divided by 2 pi and mu dot i divided by 2 e common under area 1 by a minus 1 by b and this is equal to theta by 2 pi mu not i by 2 this is b minus a divided by ab right so this is the magnetic field due to this given current carrying loop at the center of this system. अब इस question में हमारे पास एक काइल है जो कि काडिनेट सिस्टम के औरीजन पर पड़ी हुई है तो हम काडिनेट सिस्टम को कर देंगे तो हमें टोटल फिल मिल जाएगा तो यह है और काइल का सेंटर के साथ कोइंसाइट कर रहा है अब बात कुई कि यहां पर मैगनेटिक फिल निकारना है एक्स कोडिनेट फी जिरो है य कोडिनेट फी जिरो है ओनली जैट कोडिनेट इस गिवन डाट मेंज यह काइल हमारी यह लूप यह एक्स वाई प्लेन में है तो जैट एक्स की तरफ को होगा वो पॉइंट यह कितना हुआ तो डिस्टेंस हुआ यह एक्स और एक्स का वैल्यू हो गया 20 रूट 3 सेंटीमीटर तो एक्सी नवर केस इस 20 रूट 3 सेंटीमीटर इसको एसाई में करेंगे तो 100 से डिवाइट करेंगे यह हो गया 0.20 रूट 3 मीटर तो अब इस काईल के कारण पॉइंट पी पे कितना फिल्ड है वो निकालना है जाट मैगनेटिक फिल्ड बी विल इक्वल टू वाट इस फार्मूला म्यू नॉट आई आर स्क्वेर डिवाइड बाई टू इन्टो एक्स स्क्वेर प्लस आर स्क्वेर पावर थ्री बाई टू यह था सिंगल लूप लेकारण लेकिन क्योंकि यह काईल है तो हमें नंबर आफ टर्म से मिल्प्लाइब भी करना पड़ेगा तो फार्मूला बिकम्स मू नॉट एन आई आर स्क्वेर पावर टू एक्स स्क्वेर प्रस आर स्क्वेर पावर थी बाई टू बैल इस पुट करते हैं सभी SI में ही यह रिख लीजिए कोई नहीं होगा उसको चेंज कर लेंगे 4Pi इंटो 10 रेस पार माइन सेवन इंटो एन नंबर अफ टर्म इस हंडर्ड इस तैंड इस पावर 2 मिल्प्लाइब आए आई आई इस तू डवैट पाई इंटो आप स्केर प्लस इन फेक्ट इसी इन स्क्राइब एक प्लस आइस को सॉंग कर सकते हैं तो यहां पर टेक्निकल पॉइंट से एक्स को कैसे फाइंड करना था आई होप आपको यह पता लग गया होगा यह भी बहुत ही इंट्रेसिंग कॉंसेप्ट है यह दो वायर्स है ए और बी और इनको शो कैसे किया है एक डॉट से डॉट का मतलब हुआ कि वायर इस हैं लाइक लिए को भी आपकी तरफ आ रहा है और इसको यदि क्रॉट से शो किया होता मतलब यह उता कि क्रॉंट नेक्टर में जिकल को यहां है घर यहां तो करफ कि तरफ है particular कि तरुब music यहां कि दो आई है। वायर जैंग यहां थाथे फडिन hand thumb rule पहले बात करते हैं इस पार्ट में X A पार्ट में क्या हो रहा है हमें सिर्फ चेक करना है कि magnetic field का direction कहां को है whether it is upward और downward उसी के हिसाफ से graph का shape बनेगा अब यहां पर right hand thumb rule से A wire के कारण इस पार्ट में direction of the magnetic field is downward can you agree और B wire के कारण भी यहां पर direction of the magnetic field is downward that means इस reason में जो net magnetic field है वो downward है तो magnetic field का direction upward होगा तो इसको यहां शो करेंगे downward तो यहां पर शो करेंगे और इस वायर के जितना नजदीक होंगे वहां पर magnetic field उतना ही ज्यादा होगा तो यह काम करते हैं कि यहां पर एक reference line ड्रॉ कर लेते हैं और आप देखें कि इस reason में magnetic field कैसे ड्रॉ की जाए और साथ में A नजदीक भी है तो obviously magnetic field due to A will dominate तो यहां पर graph हमारा कुछ ऐसा shape ले लेगा can you agree क्योंकि जैसे ही हम A के पास आ रहे थे यह magnetic field बढ़ रही है in the downward direction in the downward direction यहां बात करते हैं BX डैश पार्ट में क्या हो रहा है देखिए BX डैश पार्ट में B नजदीक है तो इसकी field dominant करेगी A के comparison में अब यहां पर field is upward B के कारण यदि मैं अपने term को current की direction में set कर रहा हूं तो मेरा fingers the curl upward है तो magnetic field is upward A के कारण यहां पर I am talking only BX reason तो A के कारण भी यहां field upward है that means यहां पर जो field होगी वो इस reason में show होगी लेकिन जितना आप दूर होंगे तो field को लगए जीरो होगी और जैसे pass आएंगे तो field को बढ़ना शुरू होगी क्योंकि current carrying connector के कारण जितना distance कम होगा वहां पर magnetic flow नहीं ज्यादा होता है तो इस reason में पहले field बहुत ही कम होगी और जैसे pass आएंगे तो field यहां पर बढ़ जाएंगी so this is the field in x a region and b x dash region अब बीच में क्या हो रहा है बीच में भी हम एक reference के लिए center c लेते हैं अब center c पे field कितनी होगी सोचिए क्या center पे net field 0 है या upward है या downward है देखना पड़ेगा तो wire b के कारण c पे field downward और wire a के कारण field is upward और हमें यह भी दिया है कि दोनों में equal currents है जब currents के amount equal दो mean यह downward और यह upward यह दोनों एक दूसरे को cancel कर रही है that mean net field at point c is 0 तो c पर तो ही field 0 अब c से इधर क्या होगा c से इधर बाले part में a नजदीक है और b दूर हो गया तो यहां पर dominating field किसकी होगी a की और इस part में dominant कौन करेगा b की magnetic field तो a सी reason में a की जो magnetic field होगी that is upward can you see that mean a से दूर जाएंगे तो field decrease होना शुरू होगे and finally यहां पर जाके 0 हो जाएगी और cb reason में क्या होगा अब cb reason में b नजदीक है और b की field इस reason में downward है that mean यह field यहां show की जाएगी और b के पास ज्यादा होगी और finally दूर जाएगे तो घटेगी that means जैसे ही आप wire b के पास जाएंगे तो यह field फिर से maximum हो जाएगी so this is how field varies in these two reasons और मानी यह क्रॉस होता तो क्या बनता तो यह तो केस था कि जब दोनों conductor parallel थे जिब में equal current था और current outward था आपके लिए homebug की दोनों wires में यह current inward होता अब आप try करिएगा कि हमारे पास ऐसे ही दो conductors हैं जो parallel हैं और वहां से equal current जा रहा है लेक प्रिश करिएगा आगे चलते हैं और अब हम बात करेंगे हम whole coils की एक सेट है two coils का विचर parallel to each other और कुछ conditions है जिनको follow करना पड़ेगा तो मान लीजिए हमारे पास दो coils हैं मैं एक loop show कर रहा है लेकिन आसमें coils हैं तो two coils are there और उनकी specialty क्या होनी चाहिए number one these coils should be coaxial right these coils must be coaxial number two इन दोनों में like current होना चाहिए यानि जो current यहां फ्लो कर रहा है मानि यहां पर current इधर को है तो यहां पर भी current इधर को ही होना चाहिए so first point coaxial second point like current and third point is कि इनका radius भी equal होना चाहिए जो इसका radius वही इस coil का radius होना चाहिए और उनकी बीच की जो distance होती है वो भी लगवग radius के ही आसपास होनी चाहिए और चौती बहुत important बात है कि इनमें number of turns भी same होने चाहिए तो दो काईल्स की assembly किसी छोटे से reason में uniform magnetic field को produce करने का बहुत ही बढ़िया तरीका तो यहां होता क्या है कि जो center है ना कि center के आसपास छोटे से reason में इस axis के उपर इस छोटे से reason में uniform magnetic field बनती ह है आप उसको पूब भी कर सकते हैं हम इसके उपर एक अलग से video लेंगे coming days में इन काईल्स के उपर और उस वीडियो में बताएंगी को field कितना होता है and we can show that this uniform magnetic field produced in this small reason on this axis is given by B is equal to 0.72 mu naught n i divided by r so this is the uniform magnetic field which is here and dimension of these coils is also there in our ncrt books right आगे चलते हैं अब इस ncrt question में हमारे पास एक straight wire है और हमने उसको बीच से bend कर दिये पहले इस तरह से बाद में इस तरह से so this is diagram A and this is diagram B तो इस wire को bend करने से जो यह semicircle बना उसका center यहाँ पे है और यहाँ पर जो semicircle बना उसका center यहाँ पे है question यह है कि बताएं यहाँ पे total magnetic field कितना होगा इसके कारण इसके कारण और इसके कारण सेम यहाँ पे field कितना होगा इसके कारण इसके कारण और इसके कारण तो इस wire को थोड़ा गुमा के हम इस band को ऊपर से नीचे shift कर दे हैं तो क्या magnetic field के magnitude पे या उसकी direction पे फरक पड़ता है या नहीं हमने यह जानने की कोशिश करनी यहाँ पे अब देखिए इस point पर मानिए यह ओ point है इस state segment के कारण net field कितना होगा हमने बात पहले भी की थी net field will be 0 क्योंकि इस state part में DL vector cross R vector 0 होगा क्योंकि इन दोनों के बीच का angle कितना हुआ 0 degree यह है कहीं DL vector मानलों मैं यहाँ लेता हूँ और यहाँ से इसको जोड़ेंगे तो वही R vector है दोनों का direction सेम होगा angle theta 0 तो इनका cross product भी 0 हो जाएगा यहाँ पर भी इस state part के कारण भी net field यहाँ पर 0 हो जाएगी यहाँ पर भी इस state part के कारण net field जीरो और इसके कारण भी net field यहाँ पर 0 होगी यहाँ पर कोई फी state part हमारी magnetic field में contribute नहीं करेगा अब आते हैं इस semi circle पे तो current की direction के along जोड़ी fingers का curl रख दिया जाए तो क्योंकि thumb inward है तो यहाँ पर हमारी magnetic field का direction होगा inward और एक और दंसी देखिए तो यहाँ पर जो DL cross R vectors है तो चोटा सभी यहाँ पर मैं DL element लेता हूं उसके कारण यहाँ पर net magnetic field अंदर की तरफ अगला पार अगला पार अगला पार सभी के कारण जो net field होगी वो अंदर की तरफ ही होगी that means जितने भी यह DL cross R है यानि जितने भी छोटी छोटी fields है जो DL cross R के along है that means perpendicular to this plane है वो सारी inverse होंगी और यह magnetic field कितनी होगी तो full loop के लिए यदि यह loop full होता तो magnetic field होती है mu not i divided by diameter लेकिन यह half loop है तो उसको multiply करेंगे हम 180 degree divided by 360 degree माने 1 by 2 से या फिर pi radian divided by 2 pi radian क्योंकि semi circular loop के लिए जो angle है या वो pi radian है या 180 degree है को टिवाइड करेंगे 2 pi से यह हो गया 1 by 2 multiplied by this formula becomes b is equal to mu not i divided by 4r so this formula can be used to find the magnetic field at the center due to a semi circular arc यहां चलते हैं यहां पर क्या हो रहा है इन दोनों की कितना फिल्ड होगा तो right hand thumb rule से यहां पर फिर से magnetic field का direction देखेंगे तो यह outward आ रहा है क्योंकि यहां पर फिल्ड आ रहा है यहां पर इसको dot से शो करेंगे उसको cross से शो किया था कि dot से शो हो रहा है वहां पर field inward थी यहां पर field outward थी और क्योंकि radius यहां पर भी हो ही है जो उधर था इसके लिए भी सेम रहेगा formula अब आई का वैलिया हुआ है radius दिया है two centimeter इसको change करिए SI में two by hundred हो जाएगा this is zero point zero two meter तो इन values को put करके you can find that what is the net magnetic field due to this semi circular part at the centers and here the answer will come out to be one point nine into ten raise power minus four tesla in each case दोनों cases में same value अब इस question में हमारे पास दो conductors है AOB और COD तो मान लेजिए यह है conductor AOB और यह हो गया conductor COD they are held mutually perpendicular to each other और इन में current दिये हुए है I1 और I2 लेकिन current का direction नहीं दिया हुआ है तो मान लेते हैं I1 इस तरफ है और I2 इस तरफ है अब हमें बताना है कि what is the magnitude of the magnetic field at a point P जो इस point O से A distance पे है तो काफी options है वो point कहीं भी हो सकता है तो किस तरफ को है तो इस point P is in a direction which is perpendicular to the plane containing ABCD तो ABCD का plane कौन सा हुआ यह board और इस board से A centimeter away चाहे ऊपर लेजिए चाहे नीचे लेजिए तो मान लेते हैं कि मैं कहता हूँ कि मैंने वो point of magnetic field तो माल लेते हैं B1 is the magnetic field due to conductor AOB and B2 is the magnetic field due to conductor COD अब देखते हैं कि AOB के कारण मानिए यह AOB है तो यहां पर इस point पर magnetic field का direction क्या होगा क्या देखेंगे this is in the downward direction जो एक loop बनेगा point P से होते हुए वो downward direction में जाएगा that means this is the direction of B1 right तो यह point P था और P पर magnetic field due to this AOB is in the downward direction अब देखते हैं कि COD के कारण point P पर magnetic field का direction कहा को होगा तो देखेंगे यह direction हुई इस तरफ को that means point P से होता हुआ जो लूप जा रहा है उसमें field इस तरफ को है so this is the magnetic field B2 due to conductor COD तो पहले conductor के कारण field यह और दूसरे कारण field यह अब यह दोनों विचली perpendicular है तो net field होगी इन दोनों vectors का resultant that means net field as per vector addition laws आप जानते हैं B1 square plus B2 square and square root so this is the net magnetic field here तो यह हमें B1 और B2 के values पता हों तो we can find the magnitude so what is B1 formula क्या होता है long current current connector के लिए magnetic field होती है mu not I divided by 2 pi A यहाँ पर what is current in the first case I1 distance तो खहल एही था and what is B2 B2 is equal to mu not I2 divided by 2 pi A this is यहां भी A ही है point P का center से अब देखिए what is B तो B हो गया mu not I1 divided by 2 pi A whole square plus mu not I2 divided by 2 pi A whole square and its square root और यहां पर mu not by 2 pi A common हो जाएगा mu not by 2 pi A क्योंकि square का square root बाहर निकाल दिया अंदर रह जाएगा I1 square plus I2 square and its square root so this is the magnitude of the magnetic field at that point P due to these two mutually perpendicular conductors अभी इस diagram में हमारे पास दो loops है L1 और L2 L1 का radius 3 cm L2 का radius 4 cm इन दोनों की बीच का distance 7 cm such that कि बीच में point X है X से ये वाला loop L1 loop 4 cm है लेकिन X से L2 loop 3 cm है और L1 loop में current is in the entry clock wise direction its values 1 ampere question यह है कि second loop में current का direction क्या होगा और current की value कितनी होगी such that at X net field is zero condition क्या है कि X के ओपर net field zero है हमें बताना है I2 कितना होगा if this is I2 और उस I2 का direction क्या होगा क्या बोलते हैं आप अब इस point पर field को zero होना है point X पर magnetic field तभी zero हो सकती है यदि L2 loop में current का direction L1 के opposite हो हमने पढ़ा था कि current carrying loop के कारण कोई point कहीं पर भी हो यहां हो यहां हो उसका direction हमेशा सेम ही रहता है यदि current का direction सेम होगा तो फिर वो दोनो magnetic field support करेंगी इसलिए यह दोनो loops में current का direction उल्टा होना चाहिए तो यहां पर यह anti clockwise है तो इधर second loop में the direction should be clockwise तो पहला असल आ गया है कि direction in the loop is clockwise और second part है कि what is the current कैसे निकाला जाए अब यह point है कहां पर loop के axis पर क्या हमें axial point के ओपर magnetic field due to loop निकालने आती है yes what is the formula formula होता है mu not i r square divided by 2 into x square plus r square power 3 by 2 जानते हैं आप तो यहां पर क्योंकि b1 is equal to b2 होना है इसके कारण जो field यहां पर है वो cancel करेगी इसके कारण वाली field को यहां पर इस formula का use करके लिखते हैं कि b1 कितना होगा so b1 is equal to mu not i1 and what is r r is 3 centimeter क्या लिखा जाए 3 into 10 raise bar minus 2 meter में हो गया इसका square कर लीजिए divided by 2 2 to 2 ही रहेगा and this is x square what is x distance यहां का this is 4 centimeter this is 4 into 10 raise bar minus 2 square आगे चलते हैं plus r r is again 3 centimeter 3 into 10 raise bar minus 2 square और इस सारे का power हो गया 3 by 2 और इसी pattern पर लिखेंगे expression b2 के लिए तो equal to this is mu not i2 and what is radius radius is 4 centimeter 4 into 10 raise bar minus 2 square divided by this is 2 and x square plus r square यहां पर यह x है तो यह कितना हो गया this is 3 into 10 raise bar minus 2 square and r square is 4 into 10 raise bar minus 2 square और इस सारे का power 3 by 2 यहां देख रहे हम mu not and mu not cancels 2 and 2 cancels और यह 4 यहां पे distance था और 3 radius था लेकिन यहां पे 4 radius है और 3 distance है that means यह सारा फेक्टर सेम हो गया and we are left with i1 into 3 into 10 raise bar minus 2 square and that is equal to i2 into 4 into 10 raise bar minus 2 square i1 हो गया 1 ampere 10 par minus 4 यह भी कट जाएंगे क्योंगे multiplication में है यहां पर आगया 9 is equal to 16 i2 so i2 comes ought to be 9 by 16 ampere and that becomes 0.56 ampere this is all in this question